हेलो दोस्तों आसा पैट केरम आपका स्वाकत है अगर आप मेरे चैनल पर नहीं जोड़े तो भी चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए साथ में बैल आइकन को बटन जरू दवाईएगा चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं चिकलेट वर्याइटी के बारे में हम बात करेंगे अगर आप मेरे वीडियो नहीं है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और वीडियो का आखिर तक जरूर देखिएगा अब यह कौनवेट चिकलेट में आती हैं और सिवराम फिश भी चिकलेट प्रजाती में आती हैं यह एग्रैसिव होती है थोड़ी सी और सेमी एग्र अगर जो सॉफ्ट फिस होती है उनके साथ ना रखें गोल्ड फिश होगी मॉली फिस होगी छोटी फिस के साथ ना रखें यह उनको आं भी पहुचा सकती है मार भी सकती है इसलिए आप ज्यादध प्रजाती को चिकलेट वाली के साथ ही रखियागा कि यह है देखिए आप यह दोनों मेल हैं और दूसरे साइड में देख सकते हैं वह पैरेट फिस हैं जो अपना एक घर बना रखा उन्होंने बाउल के अंदर और यह आप देख सकते हैं चिकलेट इनको में इनको आप फ्लूटिंग परेट भी सकते हैं सिंकिंग पर दे सकत हैं इनको बॉइल एक भी दे सकते हैं यह सब एक्सेट कर लेती है खाने के लिए देखिए कितनी अच्छी थे किसी इनके ग्रोथ है अगर आपको इसको पालना है तो आपका मिनिम्म साइज वेरिम का वन वाई बन होना चाहिए एक बाई एक का उसके इंदर आप और फीचिस रख सकते हैं चार फीच वीडियो कैसे लेकिन लाइक कमेटर और शेयर जरूर कीजिएगा